दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी को online Adda for study channel के माध्यम से दी जाती है। उसी क्रम में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं खुशखबरी को लेकर, जो कि लगभग 27,000 पदों पर नई भर्ती के विज्ञापन के बारे में। इसके अलावा प्राथमिक भर्ती को लेकर जारी नोटिफिकेशन और TGT PGT की परीक्षा, साथ ही नई विज्ञापन को लेकर जिसके बारे में सीएम योगी के माध्यम से जानकारी दी गई है। एक एक करके सारी जानकारी हम कवर करते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही शेयर करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जानकारी आप सभी को रियल ऑथेंटिक सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले हम बात करेंगे CTET की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की हैं। अगर आप भी CTET के अंदर 130 प्लस नंबर लेना चाहते हैं तो आप अभी से अपनी प्रिपरेशन शुरू करें चक्षु की बेस्ट बुक के साथ, जिसमें आप सभी को 2800 से ज़्यादा बहुविकल्पीय क्वेश्चन देखने के लिए मिलते हैं व्याख्यात्मक हल के साथ में। 2011 से लेकर 2022 के सभी प्रश्नों का अभ्यास और अध्यायवार संकलन भी आपको देखने के लिए मिलता है। नए पाठ्यक्रम पर आधारित आपको जो पुस्तक है वो देखने के लिए मिलेगी। ये बुक आप सभी की थ्री इन वन पैटर्न पर निर्धारित की गई है, जैसे कि इंपॉर्टेंट टेबल और फैक्ट्स भी आपको देखने के लिए मिलते हैं। आपका पाठ्यक्रम होता है संपूर्ण थ्योरी के साथ में और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ भी। आप चाहे पेपर वन की तैयारी करें या पेपर टू की, दोनों के लिए जो बुकें वो अवेलेबल हैं। इसके साथ ही आप सभी को देखने के लिए मिलती हैं CTET की प्रैक्टिस सेट भी आप सभी की आती है, साथ ही स्टडी गाइड भी आती है, जिससे आप अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हैं। इन बुक्स को अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो अमेजोन या फ्लिपकार्ट से ले सकते हैं या फिर अपने नज़दीकी स्टोर से, सभी जगह अवेलेबल हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। शुरुआत करेंगे सबसे पहली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है आज की तारीख में प्राइमरी शिक्षक भर्ती के मुद्दे को लेकर। मैंने दोपहर को एक वीडियो बनाते हुए आप सभी को जानकारी दी थी कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बीएड को बाहर करने के लिए जो याचिका सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की गई है उसकी सुनवाई समाप्त हो गई थी और सुनवाई समाप्त हो जाने के बाद में क्या-क्या चीज़ें देखने के लिए मिली वो आप यहाँ से भी देख सकते हैं। उसी को लेकर सबसे पहली लाइन में आपको जानकारी मिलती है कि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये मामला आरटीई एक्ट से जुड़ा हुआ है और अगर इस पर कोई फैसला देते हैं तो इसका प्रभाव पूरे देश में पड़ेगा, अन्य सभी राज्यों पर भी भारी पड़ेगा। इसके अलावा वहाँ पर 28 जून 2018 के बाद कोई भर्ती संपन्न हुई होगी तो उसके लिए भी समस्याएं देखने के लिए मिल सकती हैं। इसके अलावा अतः अन्य सभी राज्यों को इसमें पार्टी बनाया गया है जो कि इसे कहीं ना कहीं प्रभावित होते हैं। अभी तक कम से कम 3 से 4 सुनवाइयाँ और आपको देखने के लिए मिलेंगी। यहाँ पे अगर बात की मुख्य भूमिका के अंदर तो यूनियन ऑफ इंडिया, साथ ही एनसीटी और बीएसटीसी जो मुद्दे हैं, यही तीनों की लड़ाई आपको देखने के लिए मिलेगी। भले ही बीएड अभ्यर्थी भी अपनी मांग रख रहे हैं, लेकिन जो वजन होगा बात में वो यहाँ पे कहीं ना कहीं केंद्र सरकार का होगा, जिसका यूनियन ऑफ इंडिया की बात की जा रही है और एनसीटीई की। और उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट जब सारे मामले को सुनने के बाद अपना फैसला सुनाएगी तो यहाँ पे एक बार फिर से आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। फिलहाल अधिवक्ताओं के माध्यम से आज की तारीख में एक नई तारीख मांग ली गई, जिसके चलते अभी तक अंतिम सुनवाई नहीं हुई है। अगली तारीख अभी निर्धारित नहीं हुई है, लेकिन जो बताया गया है वो छः हफ्ते बाद की आपको देखने के लिए मिलेगी। मतलब ये है कि लगभग आप सभी के पास 36 दिनों का और इंतज़ार बढ़ गया है प्राथमिक शिक्षक भर्ती के मुद्दे को लेकर। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर जारी नोटिफिकेशन के बारे में।
सरकार के पिछले कार्यकाल के अंदर दो बड़ी भर्तियों के विज्ञापन जारी किए गए थे, वो भी सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर। एक थी अड़सठ हज़ार पाँच सौ तो दूसरी थी आप जानते हैं उनहत्तर हज़ार। उसी के संबंध में यहाँ से एक और आदेश आपको देखने के लिए मिलता है कि लखनऊ बेसिक शिक्षा विभाग के उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया में ONLINE आवेदन करते हुए टंकन त्रुटियों के अधिकांश त्रुटियों का निस्तारण विभाग के द्वारा किया जा चुका है, परंतु प्राप्तांक और अधिक पूर्णांक कम विसंगति का निस्तारण विभाग द्वारा नहीं किया गया, जिसको संज्ञान में लेते हुए माननीय विधान परिषद द्वारा स्वाति और अन्य एक सौ अट्ठाईस या, याचिकाकर्ताओं के संबंध में बेसिक शिक्षा विभाग को निर्देशित किया है कि बेसिक शिक्षा विभाग शासन आदेश ये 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 इन सभी को ग्यारह दस दो हज़ार अठारह तक के उन तमाम शासन आदेश को ध्यान में रखते हुए याचियों को विसंगतियों को निस्तारण कर अविलंब नियुक्ति प्रदान करने की कार्यवाही हेतु आदेशित किया गया है। थोड़ा डिटेल में आपको बता दूं, मामला यह है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के समय पर क्या हुआ था कि यहाँ पे अभ्यर्थियों की त्रुटियाँ देखने के लिए मिली थी और जब त्रुटियाँ हो जाती हैं तो उसका नुकसान ये हुआ कि वो यहाँ से बाहर हो गए और जब वो बाहर हो गए तो उनको नौकरी नहीं मिली। लेकिन बहुत सारी त्रुटियाँ तो सही हो गई, लेकिन पूर्णांक और प्राप्तांक के अंदर गलती हो गई, जिसके चलते उनको बाहर बैठना पड़ा। मान लीजिए आपने ये भर दिया कि 500 में से 300 लाने थे, लेकिन 300 आपने दूसरी जगह लिख दिया, 500 दूसरी जगह पर, या फिर एक जीरो एक्स्ट्रा लग गया, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। उसी के संबंध में कहा गया है कि जो त्रुटि से संबंधित मामले आए हैं उन तमाम लोगों को ध्यान में रखते हुए नियुक्ति दी जाए। अब सरकार क्या करेगी उसका इंतजार है। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है गुड न्यूज़ को लेकर। गुड न्यूज़ ये है कि उत्तर प्रदेश के अंदर एक बड़ी भर्ती का विज्ञापन बहुत जल्द आप सभी के बीच जारी होने वाला है। पदों की संख्या की बात की है तो लगभग सत्ताईस हज़ार से ज़्यादा आपको जो पद हैं वो देखने के लिए मिलते हैं। उसी के संबंध में यहाँ पे आप सभी को जानकारी भी देखने के लिए मिल जाएगी कि उत्तर प्रदेश पुलिस में जल्द आपको छब्बीस हज़ार दो सौ दस कांस्टेबल की भर्ती देखने के लिए मिलेगी। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नत बोर्ड के लखनऊ जल्दी यूपी पुलिस में छब्बीस हज़ार दो सौ पदों पर कांस्टेबल की भर्ती शुरू कर सकता है। यूपी पुलिस कांस्टेबल भर्ती का नोटिफिकेशन इसी सप्ताह जारी कर दिया जाएगा। वेबसाइट पर U P P B dot G O V पर जाकर आप सभी यहाँ से आवेदन भी कर सकेंगे। अभी तक इस मामले में थोड़ा सा इंतजार करना पड़ रहा था क्योंकि यहाँ पे आप जानते हैं कि पंद्रह अगस्त चल रहा था, स्वतंत्रता दिवस मनाया गया, उसी समय पर दिक्कतों का सामना करना पड़ा, जिसके चलते इसका विज्ञापन थोड़ा डिले हो गया। यहाँ पे लिखा हुआ है कि किसी कारणवश अगर कांस्टेबल भर्ती का नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ तो अगले सप्ताह यूपी कांस्टेबल भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा, जिसके अंदर बारहवीं पास अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। आयु सीमा की बात की जाए तो अठारह से लेकर बारह आपको देखने के लिए मिलेगा। सिर्फ आपने इंटरमीडिएट किया है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। मतलब साफ है कि अगर आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं तो अठारह से बाईस आपकी एज होनी चाहिए। हो सकता है कि आपकी ना हो, लेकिन आप अपने छोटे भाइयों के साथ या बहनों को यहाँ से शेयर कर सकते हैं। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है TGT PGT को लेकर। जैसा कि आप जानते हैं कि TGT PGT भर्ती को लेकर चयन बोर्ड के माध्यम से लगातार तैयारियां की जा रही हैं। हाल ही में आपको जानकारी भी देखने के लिए मिली कि TGT PGT की परीक्षा को लेकर थोड़ा सा और इंतजार बढ़ गया है। पहले ये परीक्षा अक्टूबर में हो रही थी, लेकिन अब आपको ये नवंबर में देखने के लिए मिलेगी।
जानकारी तो ये भी देखने के लिए मिली है कि TGT PGT को लेकर तारीखों निर्धारण का जो कार्य है वो शुरू कर दिया गया है। आने वाली होने वाली बैठक के अंदर इस मुद्दे पर अंतिम मोहर लगा दी जाएगी। लेकिन TGT PGT की परीक्षा तभी होगी जब चयन बोर्ड के अंदर नए सदस्य आ जाएंगे और अभी तक नए सदस्यों का आगमन देखने के लिए नहीं मिला है। यही वजह है कि TGT PGT भर्ती के अंदर थोड़ा इंतजार करना पड़ रहा है। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है नई भर्ती को लेकर आवेदन के संबंध में सीएम योगी के माध्यम से किए गए ट्वीट को लेकर। चलिए यहाँ पे दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा मुख्यमंत्री फेलोशिप कार्यक्रम युवाओं को ऊर्जा, प्रदेश की तरक्की और कार्यक्रम के अंतर्गत चयनित शोधार्थियों को चौंतीस जनपदों पर सौ आकांक्षात्मक विकास खंडों के उत्थान में देंगे। मामला लिखा हुआ है कि अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो इस पर जाकर आप लोग आवेदन कर सकते हैं। नीचे आप सभी के सामने ये इमेज भी देखने के लिए मिलती है कि मुख्यमंत्री फेलोशिप कार्यक्रम को लेकर इस पर मैंने डिटेल वीडियो बनाया था दो से चार दिन पहले, जिसमें सीएम योगी की फ़ोटो लगी हुई थी। अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। अब इसकी जो अंतिम तारीख है वो आज है चौबीस तारीख। अगर आपने अभी तक आवेदन नहीं किया है तो आप लोग आवेदन कर सकते हैं। इसके अंदर लगभग आप सभी को चालीस हज़ार का जो वेतन है वो देखने के लिए मिलेगा पहले महीने। यहाँ पे आप सभी को जो अगर बात की है पंद्रह हज़ार रुपये टैबलेट के लिए दिए जाएंगे और दस हज़ार रुपये आपको अतिरिक्त भ्रमण के लिए दिए जाएंगे। तो एक अच्छी खासी सैलरी आपको देखने के लिए मिलती है। अगर आवेदन करना चाहें तो डिटेल वीडियो को आप लोग देख सकते हैं। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है CTET 2022 के नोटिफिकेशन को लेकर। काफ़ी लंबे समय से अभ्यर्थी CTET 2022 के नोटिफिकेशन का इंतजार कर रहे हैं और साथ ही इसके आवेदन के बारे में सीबीएसई की तरफ से CTET को लेकर जो तैयारियां की जा रही हैं उसमें सबसे बड़ी समस्या ये है कि पिछली बार जो ONLINE पेपर करवाया गया था उसमें बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा विसंगतियाँ देखने के लिए मिली थी। अब उसको कहीं ना कहीं उनकी तरफ से सुधार किया जा रहा है और भी तमाम चीज़ों पर ध्यान दिया जा रहा है जिससे कि CTET की परीक्षा हमेशा की तरह स्मूथली होती रहे। इन तमाम चीज़ों का निस्तारण होने के बाद में नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। जानकारी अभी तक जो मिली उसके आधार पर अगर बात करें तो इसका जो नोटिफिकेशन होगा वो यहाँ पे इस महीने के अंत में या अगले महीने के प्रथम सप्ताह के अंदर जारी कर दिया जाएगा और उसी समय आपके आवेदन होंगे। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें।